तो आज हम बनाएंगे ब्राउन राइस से तवा पुलाओ जो कि बहुत ही तेस्टी बनने वाला है और हल्दी भी तो इसके लिए यहां पर मैंने दक्ष पाउंस का ब्राउन राइस लिया है तो पहले हम राइस को अच्छी तरह से दो लेंगे दो से तीन बार और उसके बाद एक कप ड्राउन राइस के लिए हमें तीन कप पानी यूज करना है कुकर में इसे तीन से चार सीटी आने तक कुक कर लेना और थंडा होने के लिए साइड में रख देंगे तब तक हम इसका जो है पुलाओ का मसाला रेडी करते हैं तो मसाली के लिए यहां पर पहले मैंने तो में थोड़ा सा जीरा प्राइ कर लिया है उसमें बारी करते हुए आलू और सोया चंग जो होते हैं सोकिये हुए उन्हें फ्राइ कर लेंगे अच्छी तरह से और उसके बाद जिंजर गार्लिक पेष्ट को साथी में फ्राइ करेंगे यहां पर आप कोई भी से कुक कर लें और उसके बाद यह हमारे बॉइल राइस जो हैं ब्राउन उन्हें अट कर दे और अच्छी तरह से मिक्स कर लें और हमारा टेस्टी और हैल्दी ब्राउन राइस वाला तवा पुलाव रेड़ी है आप भी इस तरह से एक बार ज़रूर राइक कीजेगा इन से आप पुलाव बनाए बिर्यानी बनाए आप सिंपली बॉइल राइस एंजॉय कीजिए बहुत ही हल्दी होते हैं हल्थ के लिए तो आप वीडियो पसंद आयो तो लाइक शेयर से जरूर करें थैंक्स पर वोचिंग